SSC में पढ़ाने से ज़्यादा दिमाग इसी चीज़ में लगाना पड़ता है कि कब किसको नीचा दिखा के हम आगे बढ़ जाएं। मान लेते हैं कि किसी ने गलती की तो ठीक है, आपने उसके बारे में बोल दिया, लेकिन किसी के पीछे हाथ धो के पड़ जाना। अब आपने देखा कि पिछली बार रैंक वन में जो भी मिस्टेक हुई, ठीक है, हमने भी वीडियो बनाया और बताया कि ऐसा गलती आगे से मत करना, और इस बार आप देख रहे हैं कि लोग नहीं कर रहे गलती, या कर रहे हैं तो बाहर नहीं आ रही है, ठीक है, एक बार बता दिया। अब हमारी जिम्मेदारी नहीं है भाई, जो लगातार गलत करेगा तो ऊपर वाला बैठा है, सरकारें बैठी हैं, अपने आप एक दिन फंसेगा। ऐसा तो है नहीं कि ऊपर वाले के यहाँ न्याय नहीं है। लेकिन कोई शिक्षक अगर नया है, जैसे मैं आदित्य रंजन के बारे में भी बात कर लेता हूं कि वो नए हैं भाई, अच्छा कर रहे हैं, अब सबके अपने अपने तरीके हैं, कुछ मैं मानता हूं कि उन्होंने भी गलत चीजें की होंगी, कुछ सब सबको आगे जाने की हक है, सब ऊपर जाना चाहते हैं, लेकिन हम ये कोशिश करें कि सामने वाला ऊपर बढ़ ही नहीं पाएगा, हम उसको नीचे दबा देंगे, ये संभव नहीं है। हर आदमी अपनी अपनी किस्मत लेकर आया है और अपनी अपनी किस्मत के हिसाब से आगे बढ़ेगा। किसी को आगे बढ़ते हुए देखने में हमें आपत्ति नहीं होनी चाहिए, ठीक है। कुछ चीजें हो सकता है उन्होंने गलत करी हो, मैं मानता हूं कि चलो गलत की है, नहीं है उतनी समझ नहीं कर दी गलत, अब लोगों ने बताया तो सुधार करेंगे, नहीं करेंगे गलत। लेकिन हम किसी को सिर्फ नीचा इसीलिए दिखाएं कि नहीं हम तुम्हें आगे नहीं बढ़ने देना चाहते, हम तुम्हें नंबर वन नहीं बनने देना चाहते। अब अगर हम बात करें तो कौन सा ऐसा टीचर ही धुला हुआ है कि जिसने एजुकेशन को कंप्लीटली बिजनेस नहीं बना दिया? बताओ ना, पहले आदमी अपने गिरेबान में तो झांक के देखे। आज अगर मैं किसी के बारे में कुछ भी उंगली उठा देता हूं ना और कह पाता हूं, तो मैं अपने उन उसूलों पे आज भी चला हूं। मैं पैसे के लिए गिरा नहीं, मैंने अपना जमीर नहीं बेचा, मैंने हमेशा सुकून की नींद ली, मैंने जीवन को उलझाया नहीं, मैंने अगर पैसा कमाया तो गलत रास्ते नहीं अपनाए, तो मैं उंगली उठाने का हक रखता हूं। लेकिन आज मैं देखता हूं कि वो लोग भी उंगली उठा दें जो खुद वही सब गंदगी कर रहे हैं। कमाल की बात है। मैं किसी पर्टिकुलर एक आदमी के लिए नहीं कह रहा, अरे सब कुछ इतना अच्छा चल रहा है, ठीक है, दो चार लोग गलती करेंगे, आज नहीं कल उन्हें भगवान फल देगा। बच्चे खुद SSC में जो आ रहे हैं कोई वो गधे नहीं है, बेवकूफ नहीं है, खुद ग्रेजुएट होके आ रहे हैं, ग्रेजुएशन के बाद आ रहे हैं। अब अगर उनमें उतनी भी अकल नहीं है, सही गलत पहचानने की भी अकल नहीं है, तो क्या ही सरकारी नौकरी करेंगे, वो तो लायक भी नहीं है सरकारी नौकरी के। जो बच्चे अपना टीचर चुनने में भी इतने कंफ्यूज हैं, मैं मुझे तो उनकी डिसीजन मेकिंग पे ही शक है कि वो सरकारी नौकरी में भी जाके क्या डिसीजन लेंगे, उनकी तो डिसीजन मेकिंग ही खराब है।
तो बच्चों को हक है कि वो अपने हिसाब से अपना शिक्षक चुन सकते हैं, एक बार नहीं। और देखिए एक चीज मैं और यहाँ पे बताना चाहता हूं कि कोई भी बच्चा सेलेक्ट होता है वो एक टीचर पे पढ़ेगा, वो उसका पहला अटेम्प्ट था, एक टीचर पे पढ़ा, उसने सही से तैयारी नहीं की, इसका मतलब ये नहीं है कि वो टीचर खराब है। अब वो क्या करेगा, वो दूसरे टीचर पे आ जाएगा, अब वो दूसरे टीचर से पढ़ा, सेलेक्ट हो गया, उसको भी लगता है, टीचर को भी लगता है अरे हमने इसको सेलेक्ट करा दिया, पहले वाले नहीं करा पाए थे। मैं बता देता हूं ऐसा ना कॉमन होता है, जैसे पहले वो उस टीचर से आया, फिर मेरे पास आया और सेलेक्ट हो गया, मैंने वाई वाई ले ली। ऐसे मेरे पास से भी बहुत सारे बच्चे उस टीचर पे गए होंगे जो यहां से कुछ सीख गए, अब वहां जाके सीख रहे, उसने वाई वाई ले ली। तो ये बहुत एक नॉर्मल सी चीज है, बताइए आप, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है जिसपे हम चिल्लाएं। तो रिक्वेस्ट है आप भी मत कमेंट करिए, पढ़ाई करते हैं अपना, आगे जीवन सुधारेंगे हम भी आप भी। कितनी जिनकी जिंदगी बची है, ये शरीर भी लीच पे मिला हुआ है, एक दिन ये भी छोड़ के चले जाना है। किस बात की हार जीत है, किस बात का बड़ा और छोटा है, और किस बात का नंबर वन नंबर टू।